Hello students, how are you? I hope you all will be great today. I am Mrs. Anupam Dubey, teacher LB from Government Middle School Tanda, Block Dharsiwa, District Raipur. और आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ आपके English टेक्स्ट बुक की Lesson 37, जिसका टॉपिक है my Introduction. बच्चों, my Introduction इसका मतलब मेरा परिचय। तो आज हम देखेंगे कि जब हम किसी से मिलते हैं तो अपना परिचय किस प्रकार देते हैं, अपने आप को किस प्रकार से हम इंट्रोड्यूस करते हैं। तो ऐसी कौन-कौन सी बातें हैं जो हमें कहनी चाहिए अपने Introduction को देने के समय, तो इस चीज़ के ऊपर आज हम ये देखेंगे। तो देखिए, तो in this lesson student will learn how to introduce themselves. तो आज के लेसन में बच्चे क्या सीखेंगे? बच्चे ये सीखेंगे कि अपने आप को इंट्रोड्यूस किस तरीके से किया जाए, है ना। ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिनका ध्यान रखना चाहिए बोलते समय और कौन-कौन सी बातें अपने Introduction में बतानी चाहिए, आज हम ये देखेंगे। तो चलिए देखते हैं अपनी पहली स्लाइड में। देखिए यहाँ पर my Introduction, ठीक है ना। तो किस प्रकार से ये जो स्कूल है, एक स्कूल की इमेज देख रहे हैं, क्लासरूम की इमेज है, वहाँ पर दो बच्चे आए हैं और वो अपना Introduction अब देंगे। अगर आपको ही मैं कहूँ कि भाई चलिए आप अगर किसी नई क्लास में जा रहे हैं या किसी नए स्कूल में जा रहे हैं तो आप अपना परिचय किस प्रकार से देंगे, शुरुआत आप कैसे करेंगे? तो कुछ चीज़ें आपके दिमाग में भी घूम रही होंगी कि हाँ मैं ये बोलूँगा या हाँ मैं ये बोलूँगी, मैं अपना नाम बताऊँगा, अपने पिताजी का नाम बताऊँगा, है ना, अपनी माताजी का नाम बताऊँगा। तो देखते हैं हम कि यहाँ पर हमारे पास आगे क्या है। क्या आप जो सोच रहे हैं मैंने भी वही लिखा है? चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। यहाँ पे देखिए कुछ पॉइंट्स लिखे हैं मैंने, पॉइंट्स टू रिमेंबर, जो आपको अपना Introduction देने के समय ध्यान रखनी चाहिए। सबसे पहले तो ग्रीट एवरीवन, सबसे पहले सबको हेलो, नमस्ते, गुड मॉर्निंग, इस तरीके से ग्रीट करना चाहिए। इसको बोलते हैं अभिवादन करना, है ना। ये हमारा ट्रेडिशन भी है कि अगर आप किसी से मिलते हैं फर्स्टली तो उनको ग्रीट करते हैं। मैंने भी किया, हेलो स्टूडेंट्स बोला था ना, वैसे ही आपको भी करना है। फिर आपको क्या बताना है, your name, अपना नाम बताना है। वेयर do you live, आप कहाँ रहते हैं वो बताएँगे आप। फादर्स नेम, अपने पिताजी का नाम, उन ऑक्यूपेशन, उनका काम बताएँगे, उनका व्यवसाय बताएँगे। मदर्स नेम, अपनी माताजी का नाम बताएँगे। ऑक्यूपेशन, या फिर अगर वो हाउसवाइफ हैं या कहीं बाहर वर्क करती हैं तो उसका आप, अ, जानकारी दे सकते हैं। अ, how many brothers and sister do you have, आपके कितने भाई बहन हैं इसकी जानकारी भी आप दे सकते हैं। तो let's speak, चलिए बात करते हैं, देखते हैं कैसे Introduction हम दे सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, ये ग्रीट हो गया हमारा, है ना। हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। अगर सुबह का वक्त है तो आप गुड मॉर्निंग बोलिए, है ना। दोपहर का टाइम है तो गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स बोल सकते हैं। फिर इसके बाद I am Neha, देखिए बच्चों, नाम आप अपने हिसाब से भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ मैंने अपने हिसाब से उस लड़की का नाम नेहा रखा है, ठीक है। I am Neha, I study in class two, मैं दूसरी कक्षा में पढ़ती हूँ। I live in Sakra, मैं सांकरा में रहती हूँ। Mister Ramesh Sahu is my father, मेरे पिताजी का नाम रमेश साहू है। मिस्टर रमेश साहू मेरे पिताजी, ठीक है। और उसके बाद मैं उनका ऑक्यूपेशन बताऊंगी, क्या काम करते हैं। He is a contractor, वो एक ठेकेदार है, ठीक है ना। आगे देखते हैं, चलिए इसी में कंटिन्यू करते हैं। Mrs Malti Devi is my mother, है ना। मिसेस मालती देवी मेरी माता जी हैं। She is a house wife, वो घर संभालती हैं, घर पे रहती हैं, घर की देखरेख करती हैं। I have two brothers, मेरे दो भाई हैं। I have one sister, मेरी एक बहन है। There are six members in my family, और मेरे परिवार में छह सदस्य हैं। We are a happy family, और हम एक खुशहाल परिवार हैं। और वैसे ही अब वो लड़का अपना Introduction दे रहा है, तो देखिए ये कैसे शुरुआत कर रहा है। Hello friends, good morning, I am Ankit Dhiwar. दोस्तों आप सभी को सुप्रभात, मैं अंकित धीवर हूँ। I am Ankit Dhiwar, ऐसा लिखा ना, मैं अंकित धीवर हूँ। I study in class two, मैं कक्षा दूसरी में पढ़ता हूँ। I live in Birgaon, मैं बीरगांव में रहता हूँ। Mister Ram Narayan Dhiwar is my father, mister Ram Narayan Dhiwar मेरे पिताजी हैं। फिर आगे कंटिन्यू करते हैं। He is a farmer, वो एक किसान है। Mrs Geeta Devi Dhiwar is my mother, है ना, अपनी माता जी का नाम यहाँ पे बता रहा है बच्चों। मिसेस गीता देवी धीवर मेरी माता जी हैं, है ना। मिसेस को यहाँ हम हिंदी में श्रीमती बोल देंगे। श्रीमती गीता देवी धीवर मेरी माता जी हैं। She is a teacher, वो एक अध्यापिका हैं। I have one brother, मेरे एक ही भाई है। I have no sister, मेरी एक भी बहन नहीं है। There are four members in my family, और मेरे परिवार में चार सदस्य हैं। We are a happy family, और हम एक खुशहाल परिवार हैं। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इमेज, कुछ पिक्चर्स दी हुई हैं जिनके साथ आपको इधर कुछ दूसरे साइड में कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं, उसके साथ आपको मैच करना है, ठीक है ना। सिस्टर, ब्रदर, टीचर, ये तीन वर्ड्स लिखे हुए हैं। सिस्टर का मतलब बहन, ब्रदर का मतलब होता है भाई, और टीचर का मतलब होता है अध्यापिका, ठीक है। और इमेज देख के आपको उसमें लाइन ड्रॉ करनी है, आपको मैच करना है। तो ये तो बहुत ही आसान है। टीचर ब्लैक बोर्ड के साथ है, ब्रदर जो सबसे ऊपर वाली इमेज है, और सिस्टर जो सबसे नीचे वाली लड़की की इमेज है।
और ये आपका एक्सरसाइज वर्क है, यहाँ पर आपको फिल इन the blanks यानी कि खाली स्थान भरना है। ऊपर ऑप्शन दिए हुए हैं ब्रैकेट में, आप देख सकते हैं दो ऑप्शन क्या क्या है, ब्रदर सिस्टर, भाई और बहन। अब आप देखिए ये लड़का क्या कह रहा है, I am Sonu, मैं सोनू हूँ, she is my, और वो मेरी क्या आएगा बच्चों, ब्रदर की सिस्टर, राइट, वहां पे आएगा सिस्टर। दूसरा, I am कविता, मैं कविता हूँ, he is my, मैं कविता हूँ और वो मेरा भाई है, सीधी सी बात, तो ही is my brother, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये देखिए इस तरीके से आप इसको भरेंगे फिल इन the blanks को, जिससे आपको और भी अच्छे से समझ में आएगा। चलिए moving to the next slide, देखते हैं आगे क्या है। ये आपका होमवर्क, गृह कार्य है, घर पे आपको इसको करना है, ठीक है। देखो हेलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग, ये आपको Introduction देने से पहले जो हम ग्रीट करते हैं, अभिवादन करते हैं, वो लाइन लिखी हुई है। I am, अच्छा आपको मैं यहाँ पे एक चीज़ बता दूँ, तो यहाँ पर जो भी जानकारी आपको देनी है वो आप अपनी जानकारी भरेंगे, है ना। आप अपना Introduction किस प्रकार से देंगे, वहाँ पर आप जो ये जितने भी फिल इन the blanks हैं, जो खाली स्थान है, वहाँ पर आप अपने बारे में लिखिए। I am, अगर आप लड़के हैं तो अपना नाम लिख दीजिए, राहुल, सोमू, सोनू, गीतेश या जो भी आपका नाम है वहाँ पर लिखेंगे। I study in class two, I live in, आप जहाँ रहते हैं उस जगह का नाम लिखिए। और mister dash is my father, अपने पिताजी का नाम लिखिए। वो क्या करते हैं, he is a, जो भी वो काम करते हैं वो लिखिए। टीचर हैं, डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, कॉन्ट्रैक्टर हैं, फार्मर हैं, एनीथिंग, ठीक है, आप लिख सकते हैं। उसके बाद आगे की स्लाइड में देखिए होमवर्क का बाकी पार्ट है हमारा। Sir moving to the next slide, ये होमवर्क का आगे का हिस्सा। Mrs dash is my mother, dash का मतलब बच्चों बीच का खाली स्थान, जो डॉटेड लाइन है उसके लिए हम डैश वर्ड इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। तो आपकी माता जी का नाम वहाँ पे लिखेंगे। फिर she is a, अगर वो घर पे रहती हैं, घर संभालती हैं, घर की देख रेख करती हैं तो हाउस वाइफ लिखिए। और कहीं बाहर जॉब करने जाती हैं, कुछ काम कर रही हैं तो वो उनका ऑक्यूपेशन आप वहाँ पे लिखिए। I have dash brothers, कितने भाई हैं, टू है, वन है, थ्री है, जो भी आपके भाई होंगे वहाँ पर आप उनके नंबर्स लिखिए, ठीक है ना। I have dash sisters, कितनी बहनें हैं आपकी, वहाँ पर आप लिखेंगे खाली स्थान में। और टोटल आपके फैमिली में कितने सदस्य हैं, कितने मेंबर्स हैं, वो आप लिखेंगे। तो ये आपका एक Introduction तैयार हो जाएगा जिसको आप याद कर सकते हैं। और अगर कभी ज़रूरत पड़े आपको अपना Introduction देने की तो ये सारी चीज़ें आप आसानी से बोल पाएंगे, है ना। तो लास्ट में जो लाइन लिखी है, we are a happy family, कि हम एक खुशहाल परिवार हैं। वैसे भी आप हैं ही, तो ये होमवर्क आपको समझ में आ गया होगा क्या करना है और कैसे करना है। तो इस लेसन को पढ़ने के बाद, इस पार्ट को पढ़ने के बाद आपको अपना Introduction यानी कि परिचय देना आ गया होगा, ठीक है ना। तो इसको लेकिन आपको प्रैक्टिस में लाना पड़ेगा, बार-बार इसको बोलना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, ठीक है, तभी आप अच्छे से अपना Introduction दे पाएंगे। तो I hope कि आपको ये लेसन अच्छा लगा होगा, आपने एंजॉय किया होगा, ठीक है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेसन में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.